सल्मान खान और कट्रीना कैफ ने जितनी भी फिल्म एक साथ की हैं उन फिल्मों के दौरान बवाल भी हुआ है एक भी फिल्म ऐसी नहीं गई जहां सल्मान और कट्रीना के बीच मतवेद न हुए हो ब्रेक अप के बास से इन दोनों की फिल्म के सीन या स्क्रिप्ट को लेकर अक्सर खटपट हुई है इस वीडियो में हम आपको सल्मान और कैट के उनी बिवादों के वारे में बताएंगे सल्मान और कैट के बीच तब मतवेद हुए थे जब साल 2012 में रिलीज हुई फिल्म एक ता टाइगर बैंकॉक में शूट की जा रही थी बताया जा रहा है कि कट्रीना कैप की एक ड्रेस देखकर सल्मान खान भड़क गई और बैनेटी वैन के अंदर एक सीन की शूटिंग को लेकर जगड़ा हुआ एक करिवी का दावा है कि इनकी कहा सुनी के आवाज बैनेटी वैन से बाहर भी सुनाई दी बतायी जाती है कि कट्रीना कैप एक ड्रेस पहनने वाली थी सल्मान ने जब उसे पहनने से मना कर दिया तो कैट ने दलील दी कि उन्होंने अपनी मरजी से नहीं बलकि डारेक्टर की पसंद से पहनी है बस ये सुनकर सल्मान भड़क गई मीडिया रिपोर्ट्स की मताबिक जब काफी हो हल्ला हुआ तो क्रू ममेंबर्स की तरफ से जगड़ा शंत कराया गया हलांकि सेट पर तनाव का माहल रहा सल्मान खान और कट्रीना कैप की फिल्म एक ता टाइगर में माशाल लगाना पहले से शेडूल नहीं था ये सल्मान खान की डिमांड पर रखा गया सल्मान खान चाहते थे किस गाने मोने काट्रीना कैप के साथ डांस करने का मौका मिले और लव एंगल भी सामने आई चो कि फिल्म एक्शन पिरियेड थी इसलिए कवीर खान और काट्रीना कैप भी राजी नहीं थे मगर सल्मान को लगता था कि अगर उनकी और कैट की रोमांटिक केमिस्टी को नहीं दिखाया जाएगा तो फैंस नाराज हो सकते हैं इसलिए माशल लागाने की एंट्री जबरदस्ती कराई गई कैट भी कुछ कहन सकी क्योंकि डारेक्टर को सल्मान के आगे जुगना पड़ा था टाइगर जिंदा है फिल्म के दोरान भी सल्मान और काटीना कैप के बीश थोड़ी अनवन की खबर आई थी दावा किया जाता है कि कैट ने फिल्म अपने डायलोग और कैरेक्टर बढ़वा लिये थे यहां तक कि उन्होंने सल्मान खान की लाइन कटवा कर खुद ले ली थी इस बात पर फिल्म के डारेक्टर अली अबास जफर ने भी मोहर लगाई थी अली अबास ने खुलासा किया था कि काटीना अपना जोड चला कर फिल्म में ना सिर्फ अपने डायलोग और रोल बढ़वा लेती हैं बलके सल्मान की भी लाइन कटवा कर, खुद ले लेती हैं और सल्मान भी मना नहीं करती जाहिर है कट्रीना कैप सल्मान खान के लिए खास थी इसलिए कुछ नहीं बोले मगर उनके मन में ये वातें जरूर दोती थी क्योंकि सल्मान के लाइन पर आज तक किसी और ने क्याची नहीं चलवाई थी भारत फिल्म में कट्रीना और सल्मान की जोड़ी को खुब पसंद किया गया मगर इस फिल्म से भी एक कॉंट्रोवर्सी जोड़ी है कहा जाता है कि सल्मान खान ने इस फिल्म में दखल अंदाजी की सोर्सेस के मताबिक उन्हों ने अपने हिसाब से सीन चेंज कराई अलियबबास ने सल्मान के साथ फिल्म न करने का मन बनाया जिस तरह खवीर खान की सल्मान के खेमे से विदाई हो गई उसी तरह अलियबबास ने खुद को लग कर लिया अलांकि कैट के दोनों फेवरेट डारेकटिर तो हट गई मगर वो अब भी सल्मान से जुड़ी हैं दोस्तों सल्मान और कैट की इन कॉंट्रोवर्सी पर आप क्या सूचते हैं कमेंट करके ज़रू बताएं